दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा इस समय पूरी तरह से चुनावी मुहाने पर है। चुनाव को लेकर के तमाम राजनीतिक दल आमने सामने हैं। जहां एक तरफ राजनीतिक दल आमने सामने हैं तो फिर राजनीतिक दलों के अंदर नेता भी आमने सामने हैं, चाहे वो अपनी ही पॉलिटिकल पार्टी के अंदर क्यों नहीं है, चाहे वो congress के नेता हों, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी के नेता हों। भले ही तमाम वीडियोस में हम भी और लोग आपको बताते हों कि congress के अंदर कोई गुटबाजी की बात है, लेकिन अगर हम ये कहें कि गुटबाजी जो होती है या खेमेबंदी, ये हर जगह मिल जाती है। हर राजनीतिक दल में आपको मिलेगी, हर क्षेत्र में आपको मिलेगी, हर विधानसभा क्षेत्र में आपको मिलेगी। यानी कि अगर किसी पार्टी का विधायक है तो उसके सामने टिकट मांगने वाले कई और नेता होंगे। अगर किसी पार्टी में कोई मुख्यमंत्री पद का चेहरा है, मुख्यमंत्री पद का दावेदार है, तो फिर उसी पार्टी के अंदर और भी नेता होंगे। यानी कि अपना दबदबा कायम रखना, अपना दबदबा दिखाना, अपना दबदबा मनवाना। आपको ध्यान हो अगर तो दबदबा कायम है, ये एक नारा भी रहा है, कौन सी पार्टी का रहा आप सब जानते हैं। मैं आपसे बात करने चला हूं हरियाणा प्रदेश के अंदर congress की और congress के अंदर किसका दबदबा है। वो दबदबा कायम है वो तो आप जानते हैं, कौन से सांसद ने, वो कौन सी पार्टी के नेता हैं और किस एवज में उन्होंने कहा था। लेकिन जिस दबदबे की आपसे मैं बात कर रहा हूं वो ये है कि congress party के अंदर congress के नेता अपना दबदबा कायम रखने के लिए तमाम रणनीति करते हैं। congress के अंदर हरियाणा प्रदेश के नेता, चाहे वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं और हुड्डा गुट के तमाम नेता हैं, चाहे वो kumari selja हैं और kumari selja गुट के तमाम नेता हैं, उनको ये रहता है कि उनका दबदबा उनके कार्यकर्ताओं के बीच में कायम रहना चाहिए। और उसके लिए वो कई बार तो वो सब काम भी कर जाते हैं जिससे कि कई बार आला कमान को भी सोचना पड़ जाता हो। आपको बता दूं कि आजकल पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा, उनके बेटे deepender hooda और उनके सामने kumari selja, ये इस समय पूरी तरह से जोर शोर से लगे हुए हैं। अभी आज खरखौदा में पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं, उनके बेटे deepender hooda की हरियाणा हिसाब मांगे यात्रा दूसरे स्थान पर है, तो kumari selja आज नारनौंद पहुंची हुई थी। यानी कि सब कुछ दबदबा दिखाने के लिए है। और दबदबा दिखाते हुए kumari selja ने तो आज एक घोषणा ही कर दी। जब ये तमाम नेता जाते हैं, चाहे वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं, चाहे वो deepender hooda हैं, चाहे वो kumari selja हैं, अगर आप माने तो हुड्डा साहब की कमान तो ज़्यादा deepender hooda के हाथ में है, लेकिन ये जहाँ भी कहीं नेता जाते हैं वहाँ अपना दबदबा दिखाने के लिए, अपनी ताकत दिखाने के लिए ये तमाम वो काम करते हैं जिससे कि इनके समर्थक नेताओं के बीच ऊर्जा भरी रहे, ऊर्जा का संचार होता रहे। और जब ये राजनीतिक नेता जाया करते हैं तो इनके सामने भी इनके जो समर्थक लोग हैं वो भी अपनी पूरी ताकत दिखाते हैं।
kumari selja आज नारनौंद में थी। जो मैं आपको बता रहा हूं, दबदबा दिखाते हुए kumari selja ने नारनौंद के अंदर एक घोषणा कर दी। नारनौंद kumari selja का क्षेत्र माना जा सकता है, क्योंकि हिसार और सिरसा इन दोनों लोकसभा क्षेत्रों में kumari selja का असर भी है, उनका प्रभाव भी है और उनका दबदबा भी है। आज हिसार की नारनौंद विधानसभा सीट में जब kumari selja पहुंची कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित करने के लिए या congress संदेश यात्रा लेकर के जो गई, हरियाणा का हक मिलने तक जो यात्रा वो कर रही हैं, पदयात्रा है और उसके तहत सभाएं हो रही हैं, तो नारनौंद की जनसभा को संबोधित करते हुए kumari selja ने अपने प्रत्याशी का ऐलान कर दिया, विधानसभा चुनाव के लिए कैंडिडेट का ऐलान कर दिया और चुनाव प्रत्याशी की घोषणा करते हुए कहा कि अगर आप इनको जिताओगे तो फिर मैं मजबूत होंगी। यानी कि ये भी कह दिया कि मुख्यमंत्री के पद तक दबदबा कायम कर रखने के लिए उनके लोग विधायक बनने चाहिए। जो मैं आपको सब कुछ बता रहा हूं, क्योंकि विधायक होंगे तो मुख्यमंत्री बनता है। हालांकि पार्टियों के अंदर चाहे वो congress हो चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो, सब में कहा जाता है आप बड़े पद से, मुख्यमंत्री के पद से लेकर के और आप ब्लॉक के प्रधान तक आप कहीं चले जाएं, जब आपके पास सदस्य आपके साथ होंगे, अगर मुख्यमंत्री पद के लिए आप विधायकों की पसंद हैं तो पार्टी आला कमान को भी एक बार आप दरकिनार कर सकते हैं। यही इसी प्रकार से आपको अगर ब्लॉक का प्रधान बनना है तो फिर आपको ब्लॉक समिति के मेंबरों का साथ चाहिए। जितने आपके साथ ज़्यादा लोग होंगे आपकी उतनी ताकत बन जाएगी। तो मैं जो आपको बता रहा था कि मुख्यमंत्री पद की दौड़ में है kumari selja. आज जब वो नारनौंद में पहुंची congress संदेश यात्रा को लेकर के हरियाणा का हक मिलने तक, यानी कि हक की लड़ाई लड़ने के लिए पहुंची, तो उन्होंने अपने हक की बात साथ साथ बोल दी। नारनौंद में उमड़ी हुई सभा को जो भीड़ थी उसमें देख करके उन्होंने कहा कि डॉक्टर अजय चौधरी जो सभा के संयोजक थे, मैं आपको बताऊं तो Narnaund irrigation and power minister EPM EPM minister हुआ करते थे चौधरी वीरेंद्र सिंह नारनौंद, चौधरी देवीलाल की सरकार में उन्नीस सौ सत्तासी में, और ईपीएम के नाम से ही मशहूर हो गए वो। नारनौंद के अंदर सभा थी और चौधरी वीरेंद्र सिंह कई बार विधायक रहे। उनके बेटे हैं डॉक्टर अजय चौधरी। चौधरी वीरेंद्र सिंह को वहाँ की जनता ने कई बार विधायक बनाया, हाला बनाया। हालांकि अब वो काफ़ी समय से इस सत्ता की दौड़ से वो परिवार बाहर है। डॉक्टर अजय चौधरी kumari selja के बहुत नज़दीकी लोगों में शामिल हैं। नारनौंद के अंदर नारनौंद के अंदर जो सभा हुई उसमें भीड़ भी खूब उमड़ी और उस भीड़ को देख करके kumari selja ने ऐलान कर दिया कि 2005 वाली गलती मत दोहरा देना। ऐलान कर दिया कि अजय चौधरी को बड़े बहुमत के साथ चुनाव में जिता करके भेजना। ऐलान कर दिया कि अगर अजय चौधरी चुनाव जीतेंगे तो फिर मैं मजबूत होंगी।
इसका मतलब सीधा सीधा हो गया कि अगर अजय चौधरी विधायक बनेंगे तो फिर वो मुख्यमंत्री बनाने में मदद करेंगे। अब बड़ी बात ये आ जाती है कि जब congress के अंदर इस समय अभी तक सर्वे का काम चल रहा है, congress के तमाम बड़े नेता कहते हैं कि सर्वे के आधार पर, कहते सभी पार्टियों के लोग हैं कि सर्वे के आधार पर टिकट दी जाएगी। राजनीतिक सूत्र बताते हैं कि congress के दो सर्वे हो चुके हैं जो प्राइवेट एजेंसीज से हुए और अब एक सर्वे और चल रहा है congress का, जिसे congress आला कमान भी करवा रहा है। लेकिन उन सर्वे की रिपोर्ट क्या है, इसको जाने पूछे समझे बिना kumari selja ने ऐलान कर दिया अपने कैंडिडेट का। नारनौंद से कह दिया कि डॉक्टर अजय चौधरी को जिता करके भेजें तो मैं मजबूत होंगी। अब बड़ी बात यह है कि क्या सर्वे का इंतज़ार किए बिना कैंडिडेट का घोषणा किया जाना, कैंडिडेट का ऐलान किया जाना कहाँ तक ठीक साबित हो सकता है? क्या kumari selja को लगता है कि सर्वे के अंदर उनका ही नाम आएगा, और या फिर जो वही बात आ जाती है कि अपना दबदबा कायम रखने के लिए, अपने कार्यकर्ताओं को जोड़े रखने के लिए इस प्रकार के ऐलान जरूरी हो जाते हैं। kumari selja ने अपने कैंडिडेट का ऐलान कर दिया और ये नहीं कि kumari selja ने अकेले पहली बार कर दिया, bhupinder singh hooda जी भी कई बार अपने जो कैंडिडेट, उनके जो समर्थक लोग हैं, परोक्ष और प्रत्यक्ष रूप से उनके नाम का ऐलान करते हैं। पिछले दिनों bhupinder singh hooda पलवल आए थे, पलवल में कार्यकर्ता सम्मेलन था और उन्होंने कहा कि करण सिंह दलाल जैसा मजबूत स्तंभ जब उनके साथ में है तो फिर कोई चिंता की बात नहीं, और ये कहा कि करण सिंह दलाल को खूब मजबूत करें, यानी कि बड़ा सीधा हुआ कि करण सिंह दलाल कैंडिडेट हैं। इससे अगर पहले की बात करें, चौधरी उदयभान प्रदेश अध्यक्ष बनने के कुछ दिन बाद की बात थी, तो उन्होंने पृथला के अंदर कार्यकर्ता सम्मेलन में कह दिया कि चौधरी रघुवीर सिंह को मजबूत करें, यानी कि तमाम नेता अपने समर्थकों को ही आश्वस्त कर रहे हैं। अब बड़ी बात यह है कि क्या बिना सर्वे के आश्वस्त किया जा रहा है? क्या जिन नामों की घोषणा की जा रही है, जैसे kumari selja ने घोषणा कर दी और मैंने आपको बताया कि पहले पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने घोषणा कर दी, क्या उन घोषणाओं को पार्टी का आला कमान भी मानेगा? अब बड़ा सवाल यह है कि जिन कैंडिडेट्स के नाम ऐलान किए जा रहे हैं, क्या वो बतौर congress प्रत्याशी वोट मांगने के लिए मैदान में उतर सकते हैं? अगर उनका टिकट कट जाता है तो फिर उस स्थिति में क्या होगा? और क्या जो नाम ऐलान किए जा रहे हैं उस पर क्या congress आला कमान की सहमति भी ऐलान करने वाले नेताओं ने ली होगी? कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।